के लोगों ने इमदाद दे देकर तुर्की के एम्बेसी की तरफ से, तुर्की के ऑफिशियल्स की तरफ से ये बयान जारी हुआ कि भाई इंडिया बंद कर दो, बस कर दो, बहुत इमदाद कर दिया आपने, बहुत शुक्रिया। मोदी की बराबरी कर सकते हैं ये जो उनसे पॉलिटिशियन है?
नहीं कर सकते, कभी भी नहीं कर सकते।
मोदी ने देख लिया दुनिया में इंडिया का नाम बना लिया।
बिल्कुल उन्होंने
हम जितना मर्जी गलत कहते रहे वो तो आगे चले गए।
नहीं नहीं उन्होंने उसने जो करना था वो कर।
तुझे भीख मिली है तू उसमें खुशियां मना रहा है, भंगड़े डाल रहा है, लुड़ियां डाल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमको भीख मिल गई। ये ये कैसा ड्रामा है यार, ये कैसा ड्रामा है? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। अगर हमें कोई, भगवान ना करे कभी हमारे साथ ऐसा हो, अगर हमें देता ना तो हम मुंह छिपाए फिरते यार कि पड़ोसी क्या बोलेंगे कि भीख मांग रहा है।
के अलावा हम कौन सी कंट्री भारत के अलावा हमने छोड़ दी है जिससे हम पैसा मांग सकते थे और हमने ना, नहीं मांगा। तो बार बार जा जाके, चाहे वो सऊदी अरब हो वो भी हमें आंखें दिखा रहा है, यूरोपियन कंट्रीज भी ऐसे ही देख रही है, इवन चाइना ने भी जो है वो आंखें बदल ली हैं।
बात नहीं की। क्या कहेंगे, क्या हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इंडिया से बात करे, इंडिया से कोई मदद ले ताकि हम इस मुश्किल वक्त से निकल सकें?
जी आपका शुक्रिया, आपने एक अच्छा क्वेश्चन किया। आपको मैं भी पता होगा कि we are depended on other since 1947। हम उन्नीस सौ सैंतालीस से दूसरे डिपेंड कर रहे हैं। हमें बल्कि आर एस एस क्या उसका नाम है जो भी है, उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि हमारे बारे में ऐसा सोच रहे।
तुर्की और सीरिया की जिस तरह भारत ने बढ़ चढ़ कर मदद की और समय से मदद किया, उसको लेकर अब तुर्की भी कह रहा है कि बस करो भारत, बहुत मदद हुआ। और यह कोई और नहीं, पाकिस्तानी मीडिया से ही खबरें सामने आ रही हैं। अब पाकिस्तान को भी लगने लगा है कि भारत से मदद लेनी चाहिए। क्या भारत मदद करेगा? इसी प्रश्न का उत्तर तलाशती पाक मीडिया की परिचर्चा सुनते हैं।
के लोगों ने इमदाद दे देकर तुर्की के एम्बेसी की तरफ से, तुर्की के ऑफिशियल्स की तरफ से ये बयान जारी हुआ कि भाई इंडिया बंद कर दो, बस कर दो, बहुत इमदाद कर दिया आपने, बहुत शुक्रिया आपका। इस किस्म के बयानात गाइस निकल कर आ रहे हैं तुर्की के लिए। तुर्की के दिल में इंडिया के लिए कितनी मोहब्बत जागी होगी गाइस। अब देखिए, और हमने क्या किया, हमने वही सामान को तुर्की को वापस भेज दिया जो तुर्की ने दिया, और तुर्की के लोगों ने कहा कि भाई इंडिया बहुत हो गया आपकी इमदाद, आपने बहुत ज़्यादा हमारी सोच से भी ज़्यादा की, इतने रिलेशन अच्छे नहीं थे तुर्की और इंडिया के, लेकिन फिर भी इंडिया ने इंसानियत के नाते कितना किया। सर हमें करना चाहिए था जहाँ पर इंडिया कर रहा, कैसे देखते हैं इसको?
यार मैं तो इस बात को बिल्कुल रिवर्स देखता हूँ। डेफिनेटली हम हमें करना चाहिए था, लेकिन मैं उसी बात पे आपको एम्फेसिस कर रहा हूँ कि यार हमारे जो हम अपने हालात हैं, हम तो अपनी ज़िंदगी के लिए, सर्वाइवल के लिए जूझ रहे हैं। हमारे अपने जो इतना बड़ा फ्लड का डिसास्टर आया है, हमारा जो सेवेंटी परसेंट जो एग्रीकल्चरल लैंड है वो बिल्कुल तबाह हो गई है। हम तो खुद उस हम तो खुद अफेक्टीज़ हैं। इन हालात में हम अगर कुछ मुल्क का वो डॉलर पोजीशन या मुल्क के जो फाइनेंशियल हालात हैं आपके सामने है। सबसे बेसिक जो है कि हमारी जो सियासी इंस्टेबिलिटी है उसने हमारे मुल्क का सत्यानाश कर दिया है, ठीक है। तो मैं इसको सीधा सीधा अगर हम उनकी इमदाद के लिए नहीं पहुंच रहे तो मैं इसको सियासी जो इंतशार हमारे मुल्क में है, इंस्टेबिलिटी है, इसको करार दे रहा हूँ कि हमारी कोई लाइन ही नहीं है कि हमने क्या करना है, कौन हमारा दोस्त है, कौन हमारा दुश्मन है, ठीक है।
सही हो गया, सही हो गया, सही हो गया सर। सर आप क्या कहना चाहेंगे कि जहाँ पर हमें मदद करनी चाहिए थी, अब मैं हमें इसलिए बात कर रहा हूँ कि हमारे पड़ोसी, हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं तुर्की के साथ, एज अ ब्रदर हम मानते हैं कि तुर्की को, लेकिन वहाँ पर इंडिया ने इस किस्म की मदद की जो कि लोगों की सोच।
बात हो गई है कि तुम्हारी तनख्वाहें रुक रही हैं। चलो आज नहीं रुकेंगे लेकिन कल परसों जरूर रुक जाएंगी, एक दो महीने बाद रुक जाएंगे। जब तक तुम लोग ये कश्मीर का गाना गाना बंद नहीं करोगे ना बॉस, जब तक तुम कश्मीर का गाना गाना बंद नहीं करोगे तुम्हें ऐसे ही दर्द पहुंचता रहेगा। अभी चीन ने तुम्हें 700 मिलियन डॉलर दिया, अब ये देखो ऐसे कार्टून नेटवर्क है पूरा पाकिस्तान में। ये आ, मैं आपको ट्वीट दिखाता हूं इसका, ठीक है। ये ट्वीट देखिए इशाक डर का, अल्हम्दुलिल्लाह funds 700 million received today by State Bank of Pakistan from China Development Bank. इसमें अल्हम्दुलिल्लाह की क्या बात है, तेरे को भीख मिली है भाई, तुझे भीख मिली है, तू उसमें खुशियां मना रहा है, भंगड़े डाल रहा है, लुड़ियां डाल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमको भीख मिल गई। ये ये कैसा ड्रामा है यार, ये कैसा ड्रामा है? तुम्हें शर्म आनी चाहिए। अगर हमें कोई, भगवान ना करे कभी हमारे साथ ऐसा हो, अगर हमें देता ना तो हम मुंह छिपाए फिरते यार कि पड़ोसी क्या बोलेंगे कि भीख मांग रहा है। तुम शुक्रिया अदा कर रहे हो, ट्विटर पे दुनिया को बता रहे हो कि कितने बड़े भिखारी हो, इंटरनेशनल भिखारी हो यार। और ये इशाक डर है फाइनेंस मिनिस्टर पाकिस्तान का, कैन you imagine. और फिर भी पाकिस्तानी कौम ना इसको समझ में नहीं आ रहा। हिंदू की साजिश है, यहूदी की साजिश है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। बस तुम यही करते रहना बेटा, यही करते रहना। दाल तुम्हारी पांच सौ रुपए किलो होने वाली है, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर।
के अलावा हम कौन सी कंट्री भारत के अलावा हमने छोड़ दी है जिससे हम पैसा मांग सकते थे और हमने ना, नहीं मांगा। तो बार बार जा जाके, चाहे वो सऊदी अरब हो, वो भी हमें आके दिखा रहा है, यूरोपियन कंट्रीज भी ऐसे ही देख रही है, इवन चाइना ने भी जो है वो आंखें बदल ली हैं। तो हाँ। ये ये गलती उन कंट्रीज की नहीं है, उनको मैं यही कहूंगी उनको बहुत देर में अकल आई और हमारे साथ बहुत पहले ये हो जाना चाहिए था। जब तक पाकिस्तान की ये हालत नहीं होगी, ये खुद काम करना शुरू नहीं करेंगे। जब तक बैठे बैठे पैसा मिलता रहेगा तब तक इनका ऐसे ही चलता रहेगा, क्योंकि ये काम जब ही स्टार्ट करेंगे करना, जब इनको इस किस्म का प्रेशर आएगा कि नहीं जी ये पैसा वापस करो और टैक्स जो है वो आम आदमी के बजाय जो है वो जितने बड़े बड़े लोग यहाँ बैठे हुए हैं पैसा लेकर उनके ऊपर लगाओ, और इस किस्म का प्रेशर नहीं आएगा तो पाकिस्तान ने ठीक नहीं होना। वरना तो अभी तक हमने भारत से भी पता नहीं क्या कुछ मांग लिया होता, लेकिन हुआ ये कि अभी तक उन्होंने जो है वो एक तरह का कोल्ड शोल्डर दिया हुआ है पाकिस्तान को इंडिया इंडिया ने, और हमारी खुद भी हिम्मत नहीं पड़ रही, वरना तो हमने तो अभी पहुंच जाना था मोदी जी के पास।
बात नहीं की। क्या कहेंगे, क्या हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इंडिया से बात करे, इंडिया से कोई मदद ले ताकि हम इस मुश्किल वक्त से निकल सकें?
जी आपका शुक्रिया, आपने एक अच्छा क्वेश्चन किया। आपको मैं भी पता होगा कि we are depended on other since 1947। हम उन्नीस सौ सैंतालीस से दूसरे डिपेंड कर रहे हैं। हमें बल्कि आर एस एस क्या उसका नाम है जो भी है, उनका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि वो हमारे बारे में ऐसा सोच रहे हैं। ठीक है जी। देखें अभी आपको पता है कि प्याज 250 पर केजी बिका है। प्याज के कहाँ से आ रहा है? वो अमेरिका से, फ्रांस से, कहीं से नहीं आ रहा, वो इंडिया से हमें कर रहे हैं। ठीक है, जब प्याज ले सकते हैं तो फिर गंदम क्यों नहीं ले सकते?
बिल्कुल
लेनी चाहिए। ठीक है ना जी। प्याज इंडिया से हम ले रहे हैं, वाघा बॉर्डर से नहीं आ रहा, दूसरे बॉर्डर से आ रहा है, वो फिफ्टी रुपीज़ दुबई के, हाँ जी, दुबई के थ्रू ड्यूटी, हाँ जी, वो मतलब हमें इंडिया से ड्यूटी दे के भी हमें वो seventy one seventy two rupees पड़ रहा है, लेकिन हम उसको ख़रीद रहे हैं टू ट्वेंटी।
सर दुबई के थ्रू आ रहा है, इंडिया का प्याज दुबई के थ्रू आ रहा है, ड्यूटी ज़्यादा और इस वक्त प्याज का रेट बढ़ गया है।
कवर नहीं।
आपको पता है कि तुर्की की सबसे ज़्यादा मदद, तुर्की और सीरिया के अंदर जो ज़िलज़िला आया, सबसे ज़्यादा मदद इमदाद इंडिया ने भेजी।
हाँ जी बिल्कुल उन्होंने भेजे।
इंडिया के लोगों घर से निकल निकल कर अपने सामान दिल्ली के अंदर तुर्की की तुर्की की एम्बेसी है, एम्बेसी को पूरा फुल कर दिया, पूरी एम्बेसी को इंडिया के लोगों को देखे ना कितने नरम दिल के कितने अच्छे लोग हैं।
बिल्कुल दिया उन्होंने। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल ऐसे ही है।
क्या करना चाहिए हमें, करना चाहिए था वो कर रहे हैं, मुसलमान दोस्त हमारा।
हमें बिल्कुल मुसलमान को करना चाहिए लेकिन हमारे
सर ये हुक्मरान इंडिया के खिलाफ बातें करते हैं, इंडिया के खिलाफ क्या क्या के हमें भी इंडिया के खिलाफ करवाया हुआ है। क्या जितना ये गलत बताते हैं, क्या इंडिया हमारे खिलाफ है उतना?
नहीं उतना तो नहीं है जितना ये शो करते हैं सिर्फ ये अपनी वो शोबाजी के लिए करते हैं अदरवाइज इतना वो खिलाफ नहीं है।
क्या हमें इंडिया से लेन देन करनी चाहिए, सामान लेना चाहिए, तिजारत करनी चाहिए?
बिल्कुल लेते हैं क्यों नहीं लेते सब जो जब इनको ज़रूरत पड़ती है उनसे वो कभी वो प्याज ले रहे होते हैं कभी वो अदरक लेते हैं कभी टमाटर लेते हैं सब कुछ तो लेते हैं उनसे।
सही बात है। फिर कहते हैं दुश्मनी भी इंडिया से करनी है।
फिर कहते हैं वो दुश्मनी भी उनसे ही है। और उनका अपना बिजनेस देखें इस टाइम और अपना पाकिस्तान का देखें हमारी इकॉनमी जो थी ना ऊपर थी उनकी नीचे थी अब उनकी ऊपर है हमारी नीचे है।
सर दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत से हम मुकाबला कर सकते हैं?
नहीं कहाँ कर सकते हम।
तो फिर आप ये हमें आपको नहीं लगता कि मान लेना चाहिए कि वो इंडिया बहुत बड़ा और ये तस्लीम कर लेना चाहिए और प्यार का हाथ, मोहब्बत का हाथ बढ़ा लेना चाहिए?
बिल्कुल बड़ा है बिल्कुल करना चाहिए बढ़ा लेना चाहिए बिल्कुल तआवुन करना चाहिए एक दूसरे के साथ मिलके चलना।
यह जग जाहिर है कि पाकिस्तान को मदद की सख्त ज़रूरत है। सारे दरवाजे पाकिस्तान के लिए धीरे धीरे बंद हो गए हैं, कोई मदद करने वाला नहीं। कोई मदद करेगा भी तो पाकिस्तान पर इतनी कड़ी शर्त रख देगा कि शायद पाकिस्तान उसे अब आगे ढो नहीं पाएगा। मसलन अभी आईएमएफ ने पाकिस्तान को मदद करने की कुछ बात कही है, लेकिन इतनी लंबी चौड़ी शर्त रख दी गई है कि अब पाकिस्तान के बस में नहीं कि शायद आईएमएफ के उन शर्तों को पालन कर सके। दूसरी तरफ चीन ने भी कुछ मदद करने की पेशकश की है, लेकिन इतना इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है कि पाकिस्तान अगर उस कर्ज को ले लेगा तो चुकाएगा कैसा, क्योंकि पाकिस्तान को पहले से ही चीन के कर्जों के बोझ तले दबा हुआ कहा जाता है। अब सवाल उठता है कि पाकिस्तान को मदद कौन करे। अब यही समाचार पाकिस्तानी मीडिया में आ रहा है कि मदद भले कोई ना करे, लेकिन पाकिस्तान में जो दैनिक उपयोग के सामानों की आवश्यकता है वह भारतीय सामान ही पाकिस्तान के बाज़ारों में पहुंच रहे हैं, लेकिन वे दुबई और अन्य माध्यम से होकर पाकिस्तानी बाजार में आते हैं और वहाँ की जनता को जब वहाँ सामानों की आपूर्ति की जाती है तो उसका दाम कई गुना बढ़ जाता है। इसलिए इस भुखमरी की अवस्था में पाकिस्तान को अगर बॉर्डर खोल दे पाकिस्तान तो फिर यह काम आसान हो जाएगा और पाकिस्तान के लोग कम से कम भुखमरी से तो बच सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान क्या अपने सारे पिछले जिद को दरकिनार करते हुए भारत के शरण में आएगा? क्योंकि भारत के शरण में जो भी आया भारत ने कभी इनकार नहीं किया है और यही बात तुर्की भी कह रहा है। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।
आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।